स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों Nippon India एएमसी देश की सबसे दमदार एएमसी है इस वक्त, क्योंकि Nippon India एएमसी के अंदर जितने भी लोगों ने पिछले कुछ सालों में पैसे को निवेश किया है उन्होंने एक जबरदस्त फंड बनाया है। अगर आप भी Mutual Funds के अंदर पैसे को निवेश कर चुके हैं या फिर आप निवेश करना चाहते हैं तो फिर आपका हमेशा ये जरूर टारगेट होगा कि आप कम पैसे निवेश करके एक बेहतरीन mutual fund plan pick करके कैसे एक बड़ा फंड बना सकते हैं। क्योंकि अगर आपका टारगेट है आठ से दस साल पैसे निवेश करने का और अभी आपके पास ज़्यादा पैसे नहीं है तो फिर आपके पास एक मौका बनता है कि आप Nippon India के एक ज़बरदस्त फंड के अंदर सिर्फ थोड़े पैसे भी निवेश करते हैं तो यहाँ से आप एक बड़ा फंड बना सकते हैं, वो भी लाख दो लाख रुपए का नहीं बल्कि करीब दो करोड़ बत्तीस लाख रुपए का। और इसके लिए आपको लाखों रुपए निवेश करने की जरूरत नहीं है, बल्कि आप सिर्फ बाईस हजार छह सौ पचास रुपए एक बार इस फंड के अंदर डालते हैं और इस फंड के अंदर पैसे को डालकर बस आपको दो चीज का ध्यान रखना है। पहला, पेशेंस के साथ आपको पैसे को निवेश करके रखना है, चाहे से मार्केट में करेक्शन आए फिर भी आपको अपने पैसे को नहीं निकालना है। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो फिर दोस्तों आप एक बेहतरीन Mutual Funds के अंदर पैसे को निवेश करके एक ज़बरदस्त फंड बना सकते हैं। क्योंकि अगर हम पिछले दस साल की भी बात कर लें तो Mutual Funds ने हमें रिटर्न काफ़ी कमाल का दिया है और अभी भी हमारे पास एक मौका बनता है कि यहाँ पर हम पैसे को निवेश करके अपने किसी भी बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। Mutual Funds में आपको शॉर्ट टर्म में थोड़े बहुत करेक्शन मिल सकते हैं, लेकिन आपका टारगेट है पाँच से छः साल पैसे निवेश करने का या फिर दो साल निवेश करने का, तो फिर आपको इस करेक्शन के बारे में नहीं सोचना है, क्योंकि Mutual Funds प्लान के अंदर आपको शॉर्ट टर्म में ये थोड़े बहुत करेक्शन जरूर मिलेंगे, लेकिन आप टारगेट रखते हैं अगर लॉन्ग टाइम का तो फिर आपको इन करेक्शन के बारे में बिल्कुल नहीं सोचना है, क्योंकि ये करेक्शन फेस करने के बाद आपको एक ज़बरदस्त रिटर्न मिल सकता है। और इसका एग्जाम्पल अगर आपको देखना है तो दो हज़ार बीस कोरोना लॉकडाउन के बाद जब मार्केट क्रैश हुआ था तब से लेकर अब तक अगर आप mutual fund प्लान का रिटर्न देखेंगे तो पिछले चार साल में Mutual Funds ने हमें काफ़ी तगड़ा रिटर्न दिया है और अभी भी हमारे पास मौका बनता है कि यहाँ पर हम पैसे को डालकर अपने टारगेट को पूरा कर सकते हैं। बस उसके लिए आपको पेशेंस के साथ पैसे को निवेश करना है। लेकिन अगर हम Nippon India के इस दमदार फंड की बात करते हैं जिसमें आप बाईस हज़ार छह सौ पचास से दो करोड़ बत्तीस लाख रुपए का फंड बनाएंगे तो फिर दोस्तों इस फंड के अंदर सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपको ज़रूर चेक करनी चाहिए। एक एक करके सब कुछ देखेंगे और कैलकुलेशन के साथ भी समझेंगे, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट ज़रूर है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। दोस्तों जिस फंड की हम बात कर रहे हैं यह Nippon India का Nifty mid cap one hundred fifty index fund direct plan growth. दोस्तों ये एक ज़बरदस्त mutual fund प्लान है और ऑल टाइम में इस फंड ने हमें twenty nine point eight five percent का रिटर्न दिया है। पिछले तीन साल से फंड का लगातार रिटर्न twenty five point six two percent, last one year में फोर्टी फाइव परसेंट, सिक्स मंथ में ट्वेंटी एट परसेंट और लास्ट वन मंथ में भी फंड के अंदर कमाल का रिटर्न है three point seven zero percent का, यानी कि लगातार इस फंड के अंदर एक ज़बरदस्त रिटर्न हमें मिला है। लेकिन यहाँ पर इस फंड के अंदर इतना भी रिटर्न अगर हमको नहीं मिलता है, बल्कि हमें रिटर्न मिलता है सिर्फ छब्बीस परसेंट का।
और बाईस हज़ार छह सौ पचास रुपये हम इस फंड के अंदर छह साल के लिए डालते हैं तो फिर हम यहाँ पर नब्बे हज़ार छह सौ चौंतीस रुपये का फंड बनाएंगे और इसमें रिटर्न होगा सड़सठ हज़ार नौ सौ चौरासी रुपये का। लेकिन दोस्तों अगर हम पैसे को डालते हैं यहाँ पर बारह साल के लिए तो फिर हम इस बाईस हज़ार छह सौ पचास रुपये से तीन लाख बासठ हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे और तीन लाख चालीस हज़ार का रिटर्न। और अगर हम पैसे को डालते हैं अट्ठारह साल के लिए तो फिर हम बाईस हज़ार छह सौ पचास रुपये का निवेश करके इस बेहतरीन फंड के अंदर चौदह लाख इक्यावन हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे और चौदह लाख अट्ठाईस हज़ार का रिटर्न। और अगर हम पैसे को चौबीस साल के लिए डालते हैं तो फिर हम बाईस हज़ार छह सौ पचास रुपये का निवेश करके भी अट्ठावन लाख सात हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे और सत्तावन लाख चौरासी हजार का रिटर्न। और दोस्तों अगर हम पैसे को डालते हैं तीस साल के लिए तो फिर हम बाईस हजार छह सौ पचास रुपये का निवेश करके दो करोड़ बत्तीस लाख रुपए का फंड बनाएंगे और दो करोड़ बत्तीस लाख का इसमें रिटर्न हमें मिल जाएगा। क्योंकि दोस्तों इस बेहतरीन mutual fund प्लान के अंदर अगर हम पोर्टफोलियो की भी बात कर लेते हैं तो दोस्तों फंड का पोर्टफोलियो काफी स्ट्रॉन्ग है। कुल मिलाकर होल्डिंग में एक सौ पचास दमदार कंपनी है जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। इसमें अगर हम टॉप होल्डिंग कंपनीज की बात करते हैं तो Max health care, Suzlon energy, the Indian hotel company, Cummins India, CG power, Yes bank, Bharat forge, HDFC asset management company, यानी कि कुल मिलाकर ये दमदार कंपनी जिनके अंदर पैसे को निवेश किया गया है। और दोस्तों यहाँ से भी इन कंपनीज में हमें एक बेहतरीन प्रॉफिट मिल सकता है, जिसका फायदा आज हम इस पोर्टफोलियो के अंदर पैसे को निवेश करके उठा सकते हैं। फंड के अंदर एनएवी का प्राइस अभी से पच्चीस सौ रुपये पैंतीस पैसे है, यानी कि अगर हम लमसम पैसा निवेश कर रहे हैं तो करंट एनएवी के प्राइस से हमें यूनिट लॉट की जाती है और इसी पर हम प्रॉफिट या लॉस ट्रैक कर पाते हैं। लेकिन फंड के अंदर रेटिंग शानदार थ्री है और दोस्तों पंद्रह सौ करोड़ रुपए से ज्यादा लोगों ने इस mutual fund प्लान के अंदर पैसे को निवेश किया है। फंड के अंदर लमसम में आप पांच हजार रुपए तक निवेश कर सकते हैं। पोर्टफोलियो को काफी अच्छे से डिवर्सिफाई किया गया है अलग अलग सेक्टरों के अंदर। सबसे ज्यादा पैसा इक्विटी सेक्टर में, फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर capital goods, health care, services, other sector की कंपनी और ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर निवेश किया गया है। और दोस्तों ये सारे ही दमदार सेक्टर हैं जिनमें फ्यूचर में भी एक जबरदस्त ग्रोथ हमें मिल सकती है। फंड के अंदर एक्सपेंस रेशियो यानी कि खर्चा ये फंड का काफी कम है, zero point three zero percent का। यानी कि दोस्तों अगर हम लमसम पैसा निवेश कर रहे हैं तो यहाँ पर एक्सपेंस रेशियो काटकर एनएवी के प्राइस से यूनिट लॉट की जाती है। एग्जिट लोट नील है और फंड के अंदर रिटर्न पर टैक्स है बीस परसेंट एक साल से पहले, एक साल के बाद एक लाख पच्चीस हजार से ज्यादा प्रॉफिट पर साढ़े बारह परसेंट का L T C G tax. Himanshu fund को मैनेज करें दो हजार तेईस से। दोस्तों Nippon India mutual fund house की बात करते हैं तो रैंक एसेट के हिसाब से फोर नंबर पर है। उन्नीस सौ पचानवे में फंड हाउस स्टार्ट हुआ था और पांच लाख तेरह हजार करोड़ रुपए से ज्यादा फंड का यूएम है। तो दोस्तों इस बेहतरीन mutual fund प्लान के अंदर अगर हम लमसम पैसे को डालते हैं तो यहाँ पर हम एक बेहतरीन रिटर्न पा सकते हैं। Mutual Funds में हमें शॉर्ट टर्म में जरूर करेक्शन मिलते हैं, लेकिन हमारा टारगेट हमेशा होना चाहिए आठ से दस साल पैसे निवेश करने का, तभी आप शॉर्ट टर्म के सारे करेक्शनों को फेस करने के बाद एक बेहतरीन रिटर्न पा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अभी आपके पास एक मौका बनता है पैसे को निवेश करने का, क्योंकि दोस्तों दस साल से लगातार Mutual Funds में हमें रिटर्न काफी जबरदस्त मिला है, जिसकी वजह से हमें आगे भी एक बेहतरीन रिटर्न मिलने की काफी ज्यादा उम्मीद है, क्योंकि लोग अब लगातार Mutual Funds के अंदर पैसे को निवेश कर रहे हैं। और दोस्तों इसका फायदा अगर आपको लेना है तो आज आप पैसे को निवेश करके उठा सकते हैं। वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप जरूर बताइए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करते हैं। धन्यवाद।